नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल दोस्तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज के समय में हमारे बदलते लाइफस्टाइल और बदलती खानपान की वज़र से हमारे शरीर में कैल्सियम की कमी होती है जिस वज़े से लोगों के जोडों में दर्द की समस्या देती है और 39 की उमरंपार करने के बाद उन लोगों की हड्डिया कमजोर होने लगती है इसका सही कारण है कि लोग अपने खानपान पर सही तरे से ध्यान नहीं दे पा रहे हैं और ज्यादातर बाहर की चीजों का सेवन कर रहे हैं जिस वज़े से उनकी शरीर में पोशक्तत्व की कमी होती जा रही है लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिनका सेवन करने से आप अपनी शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं कैल्शियम की कमी को दूर करने के उपाय सेव का सेवन सेप के अंदर काफी मातरा में फाइबर, फिटामिन्स और कैल्शियम की गुन पाय जाते हैं जो शरिन में हड्डियों को मजबूती बनाने का काम करते हैं अगर कोई वेक्ति हर रोज सुभह के समय खाली पेट एक सेप का सेवन करता है तो शरिन में हड्डिया मजबूत रहती है चना चना के अंदर काफी मातरा में प्रोटिन और कैल्शियम की गुन पाय जाते हैं जो हड्डियों को मजबूत बनाने का काम आपको अपनी हड्डियों को मजबूती करने के लिए हर रोज रात को सोने से पहले एक मुठी चने को पाने में भिगो कर रख देना है और सुबह वो चने का सेवन करना है अगर आप लोग यह उपाय कर लेते हैं तो आपके शरिन में कैल्शियम की पूर्टि हो जाती है और हड्डिया मजबूत हो जाती है विटैमिन D जिन लोगों में कैल्शियम की कमी है वे लोग विटैमिन D का सेवन कर सकते हैं या फिर सुबह के समय थोड़ी देर के लिए धूप में बैट सकते हैं क्योंकि धूप में विटैमिन D होता है और आप लोग चाय तथा कॉफी का सेवन एकदम बन कर दे क्यूंकि ये कैल्शियम की कमी का कारण है प्याज और लसुन का सेवन खाना खाते समय प्याज और लसुन का सेवन जरूर करना चाहिए क्यूंकि इसके अंदर काफी मातरा में सल पर पाय जाता है जो हड़ियों को मजबूत बनाने का काम करता है मशुरूम का सेवन जो लोग अपनी कमजोर हड़ियों से परिशान है उन लोगों को अपनी डायेट में मशुरूम का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए क्यूंकि मशुरूम के अंदर काफी मातरा में विटामीन, कैल्शियम, प्रोटीन जैसे जरूरी पोशक्तत्व पाय जाते है उमीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारी यह जानकारी पसन आयो होगी यदि आपको हमारी यह जानकारी पसन आती है तो क्रूपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करे ताकि वह भी इस जानकारी का लाब उटा सके यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते है तो अपनी किमती राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद